यो आमी बारम बार जान्द छों, भित्रबाट मान्द छों पनी कि एक दिन मरनू छा तेस्सोत यो सास्वत सत्यो, as she or as death, आमी बन छों नी, मृत्यू समान सत्य बस्तु कही पनी छही ना, यो आमी जान्द छों, तरा मान्द आईनो तेसेले संसार के पचाड़ी लागी रहüyorsun यो ठाने रह कि म सदई रही रहने छू म सदई रही रहने छू, म म दिना, पिर संसार में आन्द छो, म पाय रही छोड़ छू यो ठाने रहने आमी परिश्रम करी रहा छू तर जती परिश्रम गरे पनी तयो अनन्त मात्रा को प्रतिक्षण बर्दै जानेर सदय रही रहने आनन्द हामी प्राप्ण गर्न गर्न सब्टेनु तेसको निम्थी भगवान लाई प्राप्त गर्न परछंच अब भगवान लाई कसले प्राप्त गर्न सक्षा कसरी प्राप्त गर्न सक्षा इसको बारे मा पनी बताईयो बेदले बताईयो भगवान लाई जाने रने भगवान लाई प्राप्त गर्न सक्षा रेशको तरकपनी प्रस्तुत गरियो कि यदी भगवान कुने एक ठाउं मा भाये को भाये त्यों ठाउं सम्मा पूगनू पर्थे होला अनि त्यों चाय मूर्ती थियो कि के थियो कि तियला लिनू पर्थे होला केही ने केही त्यां उन्थे होला तर भागवान तै शर्वत्र उन्वों छा त 127 प्राप्त गरुञ जांड़ धी पनी जीव ले भागवानवान लाई जानयों भने जानना साथ जानत तुम्ही तुम्ही हुए जाइ जानना साथ भगवान समान आनन्द मए उंछ अब उसलाई त्यो आनन्त आनन्द प्राप्त उंछा भगवान लाई जानना साथ यहाँ सम्मय हमिले एस अगीको प्रभचन मा चर्चा गरे po अब एस पची आएवनुस यहां बताओ दे आये को चब पहिलो दिन मैं यहां रोलाए वेद सास्त्र को बारे मां पास्सात्य दार्सनी करको अभिवेक्ती प्रस्तुद गरे इजो माई ले यूपन ही बताएं कि हमगeurs ब्यांद मा प्रकासको गती उल्लेक करीये कुछ लैद अनी सास्टर जुन भासा मां संस्कृत भास गोई जशरी भगवान अनादी उन्हों जीव अनादी हो माया अनादी हो सनातन धर्म अनादियो अनादि बननू को मतलब कसे ले कसे ले बनाए न न भगवान ले जीब लाई बनाऊनु बहयो न भगवान ले माया लाई बनाऊनु बहयो न भगवान ले सनातन धर्म लाई बनाऊनु बहयो इस अब अनादि हुन, सदा देखी का हुन तेसे गरी संस्कृत भासा पनी अनाधी भासा हो इसको नाम बाटे प्रस्ट होंच सम र कृत यो दुई ओटा धातु बाट बनेक हो जसको अर्थ होन जान चा पूर्ण रूपले परिपूर्ण इसमा कुने विकार चाईना कहीले पनी यो परिवर्तन हो दैना अन्य सवय भासा आरू तेसको विकास क्रम आमी देखना सक्षों सुरुमा थोरे अक्षर थिये ती अक्षर बढ़दे गये सुरुमा थोरे सब्द थिये ती सब्द बढ़दे गये यो विकास क्रम देखना सक्षों येदी भासा को इतिहा सेरियो बने तरह सस्कृत पूर्ण रूपले परिस्कृत भासा हो प्रसस्कृत भासा को विशेषता हो सस्कृत भ्याकरण अब यो महले सस्कृत को बारे मां किने बताऊं दैचो किने कि हम्रो जे निधी हो त्यो निधी को महत्त्व हामिलेने बुझे नहीं बने आमी कसरी गर्वगर न सक्षों कसरी तेसलाई अपनाऊं न सक्षों सस्कृत ब्याकरण जसरी सस्कृत भासा अना दी हो तेसे गरी सस्कृत ब्याकरण पणी अना दी हो यारली सुन्नुबै वाला पाडिनी ले ब्याकरण लेखे, पाडिनी ले ब्याकरण लाई प्रकट गरे, तो पाडिनी नित्य सिद्ध संत उनों छा, नित्य सिद्ध बनना ले सधही देखीको, जसरी आमी नित्य बद्ध छो, नित्य माया को अंडर्मा छो, आजसम्मा भगव प्राप्ति आम्रों भाय को चाहिए ना तरब महर्शी पाणी नित्य सिद्ध संत उनुन थियो उनुन छा पर वहां को जुन व्याकरण अस्टाध्याई यो भगवान संकरजी को विशेश देन हो जो सस्कृत भाहसा को विद्यार्थी उनुन छा तेसो ता मैले कैले पनी सस्कृत पढ़ने अबसर पाई न वहारलाई था छा कि भगवान संकरजी एक पटक नृत्य गर दे उनुन थियो रजाबत्यो नृत्य समाप्त भायो तब वहाले डम्मरू बजाउन भायो जो डम्मरू बाट चौध वोटा इस्पस्ट नाध नाध बनना ले डम्मरू को आवाज लाई नाध भनिंचा नृत्यावसाने नतराज राजो ननाध धक्कम नवपंच बारं उद्धर्तु काम सनकादि सिद्धा नेत द्विमर्शे शिवशुत्र जालं त्यू चौध वोटा नाध लाई नवपंच बनना ले नौरपाँ चौध वोटा नाध लाई महर्शी पाडिनिले आपनो मस्तिस्कमा धारण गर्नुवए त्यू चौध वोटा आवाज दिभ्या आवाज आयोन रीलरिक एयों आय आवच है वारत लण यमंगाणनम जवंगाडदस जवगाडदस खाफा चाठा थाचा टातब कापै शाखा शर हल इच वोटा नाध लाई वाहले महेश्वर सुत्रमा बादनु वयो एसे बाट व्याकरण चार हजार सुत्र को अस्टा ध्याई वाहले प्रकट गरी दिनु बयो जुन मानब सब्यताकै सरवोच निधी को रूप मा भासा भी दरूले लिंचन। राज पनी कुनेपनी भासामा एदी व्याकरण संबंधी समस्या आयो बने अंतिम अथरिटी पाणिनी को व्याकरण लाई मानिंचन। पर संस्क्रित भासा एशको यद्यपी विशेषता यहां छोटो समय माता प्रस्तुत गर्न संबंध छै न। ताई पनी मा केही यहां प्रस्तुत गर्न चाहांचु। यहनु संस्क्रित भासामा एक से द्वी अरब अठातर करोड पचास लाख सब्द आरू छन। कती एक से द्वी अरब अठातर करोड पचास लाख। रसत्त्रव सताब्दी मा लंडन मा प्रकासित अंग्रेजी भासा को सब्द कोसमा केवल तीन हजार सब्द थी। सस्क्रित भासा संगने कुनेई पनीकुरा सब्द था छोटो सब्द मा भन्न सकने छ्यमता चा। अमेरेकी इतिहासकार उइल डूरांट का अनुसार सस्क्रित भासा ने संपोर्ण भासा अरुको जननी हो। पर विश्व भरी सस्क्रित भासा को अत्यंत ठुलो सम्मान चा। जर्मनी मा मात्रई 14 ओटा विश्व विद्याले मा सस्क्रित भासा को अध्यापन गराईन चा। Forbes Magazine विश्व प्रसिद्ध Magazine तेसको सन 1987 को जुलाई अंक का अनुसार कम्प्यूटर को लागी सर्वोत क्रिष्ट भासा पनी संस्क्रित भासा ने हो। नासा का बैज्यानिक हरुका अनुसार अमेरिकाले 6th र 7th जेनेरेशन सुपर कम्प्यूटर संस्क्रित भासा मैं आधारित भायर बनाऊ देचा। प्र संस्क्रित भासा पढ़नाले, सुननाले, उचारण गरनाले मस्थिस कमापनी राम्रु प्रभाप परदा चा। तेसे इले सन 1925 देखी इंग्लैंड को जेम्स जुनियर इस्कूल मा संस्क्रित भी से अनिवार रेचा। तेही कारण ले करता तेस इस्कूल का बिद्यार्थी अरू सदै टॉपर निस्किन छा। आयरलेंड मा पनी डॉबलिन मा पनी स्कूल छा। सन 1926 देखी संस्क्रित भासा को अनिवार रे पड़ाई उदै आई राखे को चा। तर बिदम बना को कुरा हम्रों देश मां संस्क्रित भासा लाई के नाम दीए को चा। हम्रों नितारले के नाम दीए का सन बन्नुस्ता बुरुजुबा की के है। संस्क्रित भिश्व विद्याले को पुस्तकाले मा आगो लगायर विजयोत्सम मनाऊशन हम्रा नितार। संस्क्रित भासा को उद्गम इस्थल हम्रों देशू। संस्क्रित भासा को अगाड़ी समस्त भिश्व नतमस्तक छा। क्यों संस्क्रित भासा आमी पढ़न पाउंदेनों। तेसेले यो प्रसंग बाहेक को केही कुरा मैले यहार लाई राखना चाहें। ताकी चेतना को जागरणों सामी संग भाय को निधी को मुल्ले आमिले पनी अली अली बुझा। अब आउनुस मुख्य विशय मां। मुख्य विशय यही हो कि भागवान लाई जाननू छा। कीना? फेर ही बिरसिनु भायोला। भागवान लाई किना जाननू छा। कीना की भागवान लाई जाने रने भागवान लाई प्राप्त गर्न सकें। भागवान लाई किना प्राप्त गर्नू परियो? कि ना कि भगवानने आनन्द उनुंछा, रहा मि आनन्द चान्छू यह ओने लिंक, यह कडी आमला याद उनु परछू। यह कडी याद उदे गायो बने, फिलोसफीी पने आमी बुछते जानुछू, धर्संद जानुछू अब आउनुस भगवान लाई कसले जानना सक्षा। गरुड पुराण मा बताईयो, मानव देह बाहिक अन्य कुनेई पनी शरीर मा तत्तो ज्यान पनी प्राप्त हुदेईना तत्तो ज्यान बन्नाले यह जुन ज्यान यहार ले प्राप्त गर देऊनुँँँछ अब टिन तत्तो ज्यान भ्रह्म, जीव, माया, तेशमा माया को ज्यान, एक समललाय चाहिए देईना त्सलिए तथ्व ज्ञान बननना ब्गवधिय ज्ञान, अब आवि इसको डिटेल बडन चुढ्टके इशक फेर, Тथ प्दार्थको ज्ञान, तवम प्दार्थको ज्ञान, अलग सहा तर्श는지मा भगवान संबन्धि अब यो प्रवचन आयो जनागर्दा खरी पेंप्रेट मा पोस्टर मा कसलाई बोलाईयो मनुष्या बोलाईयो ने है नर यह पने आमी सवे मनुष्या आये का छो अरुकुने जनावरत आमले लियायनो कि यो ग्यान केवल मानब देह माने आमिलाई मिलना सक्षा और यो मानब देह ध्यान दिनूस यो अत्यंत दुरलब हो जन मानब देह आमी सवेलाई प्राप्त छा तेसको महत्व हामिले बूझन सक्के का छाईनू यहारुले यहाटा कल्पनागर्न सक्नूंचा कुने द्रिश्य कुने यहाटा गरीब बेगती छा जुपड़ी मा बसी राखेको छा तर तेही जुपड़ी मुनी यहाटी धन गाड़ी एको छा तर त्यो धन को बारेमा उसलाई थाई चाहिने बने त्यों कती अभागी होला सुचनूसता वो विचारा अत्यनता दुखकस्त जेली राखेको छा लाउना खान पनी चाहिना तर उसे को घर मुनी अंगन मा पनी पुंगनू पर देना तेही घर मुनी एदी एक-दुई फीट उसले खनेयो बने अपार खजाना अचा अब त्यों बेगती को दुर्भाग्येको हामी कल फाल पननी कासरीगर्न सक्षाों तेशेगरी हामी सहवेपनी तेही बेगती समान दुर्भाग्ये साली छेओ किकन API किन हमीलाई जेचीज प्रापथम आशेच आमीवले सक्केगा छेओ तेसको महत्यों आमीवले भुजेगा छेव जसरी त्यो बेखतीले पनी आफुलाई प्राप्त धन को महत्तो न भुजनाले गर्दा गरिभी में उसले पूरे जिंदगी काटियो तेसे अगरी हामिले पनी त्यो बस्तु को मुल्य न जाननाले गर्दा तेस बाटक केही पनी लावली न सकेलो यो जुना आमिलाई मानब देह मिलेको छा ने इसको बारे मा सास्त्र मा धेरे ठुलू ठुलू कुरा गरियेको छा दुरलभो मानुसो देहो देही नाम छण वंगुरह तत्रापी दुरलभं मन्य बैकुंठ प्रियद अर्षनम भागवत 1129 यहनुस बेद व्यासी ले बतावनु भयो यो जुन मानब देहा हमिलाई मिलेको छा यो अत्यंता दुरलाभो निर्देह माध्यम सुलभं सुदुरलभं प्लभं सुकल्पं गुरुकर्ण धारं मयानुकूलेन नभस्वते रितं पुमान भवावधिम्न तरेच आत्महा भागवत एगारभी सत्र यहां पनी वेद व्यासी ले बतावनु भयो यो मानब देह अत्यंता दुरलाभ छा यो दुरलभ मानब देह पाए रहा हामिले क्ये गरनुछा जे हामिले गरी रहे का छो तेसको लागी वही न यो मानब देह दुरलभं त्रैमे वैतत दैवा नुग्रह कारकं मनुष्यत्वं मुमुक्षुत्वं महा पुरुससंभवा आदि जगत गुरुषी शंकाराचारे जी वहाले बतावनु भयो तिन ओटा भगवान को अठ्यंत दुरलभ कृपा उंच त्रैमे वैतत तिन ओटा दैवा नुग्रह भगवानले जब अनुग्रह गरनोंुचा पृपा गरनोंुचा तेस्पची मात्री प्राप्त होंचा नित्तिने ओठा दुरलभ चिजरो पहीलो मनुष्यत्वम मानब्देह यह जुन मानब्देह आमिलाई प्राप्त चा यह यहती सजीलाई प्राप्त बायको वही न कब हुक करी करुणानर देही देत इश बिनुहे तूसनेही तुसिदाश जी महाराज ले बताओ नुबायो कि यह मानब्देह भगवान ले करुणा गरे रख कब हुक कुनेही बेला वालाई लागयो कि विचारा यह चावरासी लाख मा गोमे को गोमे छा अनन्त दुख इसले पाई राके को छा घरी नरक मा घरी बिविन नहीन योनी अर मलाई जानोस मलाई प्राप्त गरोस अनि सधै का लागी त्यो दिभ्या आनंद प्राप्त गरोस यो उद्यश्यले भगवान ले करुणा गरे रह योटा अवसर दिनुबाय